दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों के लिए एक पोल डाला था कि क्यों ना इस चैनल पर जो इलक्ट्रिशन आपके जो अब्जेक्टिव कोईस्टन्स हैं उनका एक अनलाइन टेस्ट सुरू किया जाए तो उसमें बहुत सारे साथियों ने कमेंट किया और वोटिंग भी द है कि ऑनलाइन टेस्ट सुरू करिए तो इसी कड़ी में मैं आउनलाइन टेस्ट का वीडियो जो आगे कांटीनियू करूंगा जिसमें से यह पहला भाग है तुकि जो अब्जेक्टिव कोईशन की जो वीडियो मैं अपना रहा था उसी को मैंने ऑनलाइन टेस्ट में जाए और उससे आप चेक करिएगा उसके बाद मैं करीब तीन से चार सेकेंड के बाद मैं उसका आंसर बताऊंगा आपको तो काफी मज़ा आएगा इस पूरे ऑनलाइन टेस्ट में उससे आप अपने अपनी परक्ष भी कर सकेंगी कि आपकी थियूरी कितनी तैयार है तो और ने अफ़रे शुरू करते हैं तो सन्तौं इस आवनलाइन टेस्ट को और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो वीडियो को लाक्ष ध कर दीएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन को ये और परेस कर दीएगा तो आएए शूरू करते हैं यस वह A सही होगा, प्रतीकाई, देखें, चालक का जो घनत होगा, धारा घनत जो होगा, वह प्रतीकाई छेतरफल में प्रवाहित होने वाली धारा होगी, ठीक है, इसका जो फॉर्मुला आएगा, वह J is equal to I upon A, यह फॉर्मुला है, जो की current flowing oblique unit area होगा, जिसमें से जो J होगा हमारा, यह current density होगा, I current होगा, और A area होगा, ठीक है, तो यह formula हो गया, अब आप मिलान कर लीजेगा कि कौन साफसान आपका, सही था, आपने सही लगाया कि गलत लगाया, अगला प्रशन है, आएगे देखते हैं, 360 कुलाम के आवेश पर, दो मिनट में अंतरण किया जाता है, बिद्द धारा का प्रवाह निम्न लिखित होगा, इसमें 180 एंपियर, 60 एंपियर, 2 एंपियर और 3 एंपियर, अब आप देखिए कि कौन सा आप्शन सही होगा, इसका जो आप्शन सही होगा दोस्तों, वह 3 एंपियर सही होगा, कैसे, आईए इसको calculate करके देख लेते हैं, देखे, q is equal to दिया गया है, आवेश, is equal to दिया गया है, 360 कुलाम, और हमें दिया गया है, t is equal to 2 मिनट, इसको हम सेकेंड में बदलेंगे, तो 2 मिनट है, तो 6 दुनी 12, 120 मिनट हो जाएगा, सेकेंड हो जाएगा, ठीक है, अब सीधे हमारे पास जो formula है, धारा, is equal to, आवेश, बटे, समय, तो इसको हो जाएगा, आवेश है हमारे पास, 360 बटे, 120, समय है, यह 0 से यह 0 कट गया, 12, 24, 12, 36, तो I is equal to हो जाएगा, तीन, एमपियर, और यही आंसर हो जाएगा, आप दोस्तों आप अपना मिलान कर लिए कि आपका option सही है या गलत, आएगे अगले प्रशन पर चलते हैं, अगला प्रशन है, एक 22 किलो ओम के प्रतिरोध में, 750 माइक्रो एमपियर प्रवाहित हो रहा है, तो पूरे प्रतिरोधक में बोल्टता पात कितना होगा, अब 82.5 बोल्ट, 8.25 बोल्ट, 146 बोल्ट, और 14.6 बोल्ट, अब दोस्तों आप मैच करिए कि कौन सा आपसन सही होगा, इसका जो हमारा आपसन सही होगा, वह बी सही होगा, 8.25 बोल्ट, कैसे, आईए कल्प्रेट करके देख लेते हैं, देखिए, इसमें दिया गया है, फार्मूला जो इसमें लगेगा हमारा, वी इस इकल टू, आई इंटू, आर, तो अब हमें दिया क्या क्या गया है, धारा दी गई हमें, आई, इस इकल टू दिया गया है, 750 micro ampere दिया गया है तो इसको हम ampere में बदलेंगे तो into 10 to the power minus 6 ampere कर देंगे ठीक है उसके बाद resistance दिया गया है 11 kilo ohm इसको हम ohm में बदल देंगे तो 10 to the power 3 ohm कर देंगे इसको हम multiply कर देंगे तो 10 to the power 3 ohm उसके बाद voltage हमें पता करना है ठीक है तो अब देखिए formula पर रख देंगे तो i, i का मान है हमारा 750 into 10 to the power minus 6 उसके बाद into voltage कितना है 11 गुडे 10 पर गाते 3 अब हम इसका calculation करेंगे तो देखिए सबसे पहले 750 इस 10 पर गाते minus 6 से 10 पर गाते plus 3 घड जाएगा तो हो जाएगा 10 पर गाते minus 3 into 11 ठीक है इसके बाद अब देखिए 750 into 11 बटे एक हजार ठीक है अब देखिए इस 0 से ये 0 कट गया अब 75 का गुड़े 11 में करेंगे तो आ जाएगा 11 पच्छे 55 के 5 हासल 5 अब 11 सते 77 और 5 82 77 और 5 82 82 बटे 100 ये 2 0 हटेगा 10 मलों यहाँ पर लग जाएगा मतलब तो आज आएगा voltage is equal to आज आएगा 8.25 वोल्ट और यही हमारा absence ही था ठीक है आई अगले प्रस्ण पर चलते है अगला प्रस्ण है एक आदर्स विभाव स्रोत में होना चाहिए उच्च EMF निम्न EMF शून परतिरोध इन में से कोई नहीं अब आप देखिए कि इसमें कौन सा आप्सन हमारा सही होगा इसका जो हमारा absence सही होगा दोस्तों वह सी सही होगा शून परतिरोध जो आदर्स विभाव स्रोत होगा उसमें सून परतिरोध होगा क्या है कि एक आदर्स विभाव स्रोत में सून परतिरोध होना चाहिए वह वोल्टता स्रोत जिसकी निर्गम वोल्टता इस्थिर रहती है चाहे बहार धारा में कितनी भी ब्रद्धी हो जाए ऐसा तभी संब्भ हो सकता है जब स्रोत का आंत्रिक प्रत्रोध शून या नगाने हो तो हमारा अप्षन सही होगा सी अगले प्रश्पता यह चलते हैं प्रदर्सित परिपत में एक सेक्षन में धारा आई का मान यह देखिए एक फिगर दिया गया है यहां पर किर्चाफ का नियम लगेगा कि आने वाली तथा जाने वाली धारा आई जो भी होंगी वो बरावर होंगी तो इसमें अब देखिए कि कौन सा अप्षन इसमें सही इसमें जो आप्सन सही होगा वह है डी सही होगा 1.7 एंपियर कैसे आए देखते हैं देखिए आने वाली है 2 एंपियर प्लस एक एंपियर ये एक एंपियर is equal to 1.3 एंपियर ये प्लस आई ठीक है तो अब इसे हो जाएगा 3 is equal to 1.3 प्लस आई तो आई is equal to पच्छांतर कर देंगे 3 माइनस 1.3 is equal to हो जाएगा 1.7 एंपियर तो मारा आपसन डी सही होगा 1.7 एंपियर अगला प्रश्ण है इलक्ट्रान वोल्ट मात्रक है आपसन है इसके वोल्टेज की उर्जा की करेंट की और सक्ती की अब आप देखिए कि कौन सा आपसन इसका सही है इसका जो हमारा आपसन सही होगा वह बी सही होगा उर्जा की या ट्रान वोल्ट उर्जा का मात्रक होता है अगला प्रश्ण ये देखते हैं सातों प्रश्ण है 100 ओम प्रत्रोध का प्रियोग 0.5 एंपियर करेंट ले जाने के लिए होता है उसका उर्जा वर्गी करण होगा वाट में इसका हमारा जो आपसन जो दिये गए हैं वह पच्चास पचीस दो सो और पांसो अब आप देखिए कि कौन सा आपसन इसमें सही होगा इसमें दोस्तों आपसन जो हमारा सही होगा वह भी सही होगा 25 कैसे 25 वाट कैसे सही होगा देखे इसमें जो हमें दिया गया है प्रत्रोध r is equal to दिया गया है 100 ओम और हमें धारा दि गई है देखे 100 ओम दिया गया है धारा हमें जो दि गई है वह 0.5 एंपियर दि गई है और अब हमाँ पा जो फार्मूला है v is equal to i into r अब हम इसके थुरू लगाएंगे तो देखे i का मान है हमारा 0.5 into r का मान है 100 ठीक है अब हम इसका कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आएगा 50 वोल्ट अब ये तो वोल्टेज तो हमें मिल गई अब हमें निकालना क्या था वाट निकालना था तो वाट के लिए फर्मूला हमारा लगेगा w is equal to i square r ठीक है अब i square r तो अब हमें i का मान हमारा केतना था 0.5 ampere तो 0.5 ampere का square into r आर का मान हमारा था 100 ठीक है ये आ गया तो अब हम इसको कलकुलेट कर लेंगे तो 0.5 का multiply करेंगे तो 25 तो 25 हो जाएगा तो 25 तो अंक बाद दसमलो हो जाएगा into 100 अब इसको हम multiply करेंगे तो सीधा सीधा ये जब multiply होगा तो ये दो 0 के वजह से ये दसमलो यहां पर आ जाएगा तो टोटल हो जाएगा 25 वाट यह हमारा आंसर हो जाएगा तो 25 वाट हमारा अंसर हो गया आईए अगले प्रश्ण को देखते हैं अगला प्रश्ण है 110 बोल्ट पर 6 प्रकास बल्ब समांतर में जुड़े हैं प्रतेक बल्ब का 75 वाट का नियतांक है प्रतेक बल्ब में कितनी करेंट गुजरती है बल्ब का जो वोल्टेज दिया गया है वह दिया गया है 110 बोल्ट ये दिया गया है इसके बाद हमें जो पावर दी गई है 75 वाट अब धारा आई is equal to P upon V तो पावर कितनी है 75 बटे बोल्टेज कितना है 110 बोल्ट अब हम इसका भाग देंगे 10 का 75 में तो देखिए भाग देंगे तो देखिए 110 भागे 75 दस जाएगा नहीं दसमरों लगा देंगे जीरो बढ़ाएंगे तो ग्यारा ग्यारा सत्य ग्यारा चक्का चाचट तो छे बार जाएगा तो छे सुन निम सुन और छे एकम छे और छे एकम छे जीरो और पंद्रा पंद्रा में से छे गया तो चार पांच नौ ठीक है 90 आ गया दसमरों लगा है जीरो बढ़ा देंगे ग्यारा ग्यारा ट्थे अठासी आठ बार जाएगा तो आठ सुन निम सुन आठ एकम आठ एकम आठ एकम आठ तो जाएगा बीश दसमरों लगा है जीरो बढ़ा देंगे ग्यारा दूनी बाइस दो बार नहीं जाएगा एकी बार जाएगा एक सो दस तो पॉइँट्स एटण हमारा अप्सं पॉइंट्स एट ये आप्सं हमारा अ सही होगा यह नहीं सही होगा, हमारा अप्षन सही होगा, यह, 0.682 ampere, अगला प्रश्णा यह देखते हैं, नौवा प्रश्णा है, 350 बोल्ट पर, 1.500 वाट के एक बल्ब के फिलामेंट का अनुमानित रेजिस्टेंस कितना होगा, 810 ampere ohm, 855 ohm, 616 ohm, और 790 ohm, अब देखिए आपकी कौन सा अप्षन इसका सही होगा, इसमें जो हमारा अप्षन सही होगा दोस्तों, वह, C सही होगा, 816 ohm, कैसे, देखिए, वोल्टेज जो हमें दी गई है, वह, 350 वोल्ट दी गई है, इसके बाद, जो बल्ब का वाटेज है, वह, 150 वाट दिया गया है, उसके बाद, रेजिस्टेंस, R is equal to, पूँच रहा है, तो, फॉर्मूला होगा, R is equal to, V स्कॉार अपन, डबलू, तो, हो जाएगा, तो, V, V का मान, वोल्टेज कितना है, 350 है, तो, 350 इंटू, 350 बटे, डबलू, डबलू का मान, कितना है, हमारा, 150, इस इकाल टू कर देंगे यह, इस जीरो से यह जीरो कर जाएगा, पांच, तीया, पंदरा, पांच, पच्छों, पच्छों, पांच, 35, 35, 35, 35, तो, हो जाएगा, साथ, गुड़े, तीन सो, पच्छास, बटे, तीन, ठीक है, अब हम, इसका भाग देंगे, तो, देखिए, साथ, सुन्न, सुन, साथ, पच्छे, 35, के, पांच, हांसिल, तीन, और साथ, तीरी, के, 22, 23, 24, 24, बटे, तीन, अब तीन का भाग देंगे, तो, तीन का भाग जब देंगे हम, तो, चौबिस, पचास में, तो, तीन, अठे, चौबिस, कट गया पूरा, पांच उतारेंगे, तो, एक बार जाएगा, त तीन, बचे का दो, जीरो उतारेंगे, तो, तीन छठ, अठारा, लेकिए, अठारा, बचे का दो, दस्मनों लगा देंगे, जीरो पढ़ा देंगे, तीन छठ, अठारा, तो, छेचे, तो, आठ सो, तो, तो, 816, हमारा अप्शन, सी सही, होगा, आइए एगले परस्ण, को द लंबी एक्तार का अनुप्रस्ट काट मतलब क्रास सेक्षन एरिया छेतरफल पॉइंट वन एमेम स्क्वाइर है तथा प्रतिरोध हकता पच्चास गुड़ दस परगाते माइनस आट ओम मीटर है उसका प्रतिरोध कितना होगा अब देखिए कि कौन सा अपसर इसमें सही होग इसमें दोस्तों आपसर जो हमारा सही होगा वह ए सही होगा ठीक है कैसे दिखे जो हमें एल दीया गया है वह सो मीटर यह दिया गया है और जो हमें एरिया दिया गया है ए दिया गया है point one mm square इसको हम meter square में करेंगे तो one into ten to the power minus seven meter square हम लिख सकते हैं अगर हम इसको जो meter में change करेंगे ठीक है तो r is equal to formula होगा r is equal to rho l upon a यह formula होता है तो r is equal to इसमें जो प्रत्रोधता है rho rho का मान हमारा इसमें देख लिए rho का मान दिया गया है 50 गुडे 10 पर घाते minus 8 ठीक यह दिया गया है तो लिख दीजिया 50 गुडे 10 पर घाते minus 8 into l l का मान है मारा 100 meter बटे a a का मान है मारा a गुडे 10 पर घाते minus 7 ठीक है यह है तो is equal to अब हम इस calculate करेंगे तो देखिए 50 गुडे 10 पर घाते minus 8 यह है into 100 into 10 पर घाते minus 7 है उपर लेके जाएंगे दस पर घाते 7 हो जाएगा ठीक है केवल 10 पर घाते 7 अब देखिए 10 पर घाते minus 8 और 10 पर घाते 7 है तो यह घट जाएगा तो एक बचेगा 10 पर घाते minus में 1 और यह 50 है तो सीदे सीदे यह 5 आ जाएगा ठीक है इन्टू 100 यह 100 है इस इकल टू आ जाएगा 500 ओम यह हमारा आंसर हो जाएगा तो आपसर हमारा सही होगा A तो दोस्तों यह रहा एक अनलाइन वीडियो जो की अनलाइन टेस्ट पे आधारिक था तो दोस्तों यह रहा दस कोशन का अनलाइन टेस्ट मुझे उम्मीद है आप लोगों ने इस वीडियो को इंजॉय किया होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा सेयर कर दीजेगा और दोस्तों हो सकते तो चैनल को सब्सक्राइब करके बे तक अबना बहुत बहुत ख्यार रखें नमस्कार दोस्तों